Welcome to MLTLab Manual. तो आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे विटामिन बी ट्वेल्व क्या होता है और उसकी कमी के क्या लक्षण है और बी ट्वेल्व का स्रोत क्या क्या है और विटामिन बी ट्वेल्व टेस्ट क्या होता है और क्यों कराया जाता है और नॉर्मल रेंज कितना होता है, सैंपल कब देना चाहिए और टेस्ट का प्राइस कितना होता है और बढ़ने घटने से क्या हो सकता है। तो ये सब सारी चीज़ें हम लोग जानेंगे इस वीडियो में। तो जो विटामिन बी ट्वेल्व जो होता है उसका काम होता है हमारे ब्लड बॉडी में रेड ब्लड सेल्स का निर्माण करना। टेक्निकली अगर बोले तो आरबीसी का निर्माण करना होता है, रेड ब्लड सेल्स का निर्माण करना होता है। लेकिन उसे दूसरे टर्म में बोले तो उसको बोलते हैं जो ब्लड बनाने में ये हमें हेल्प करता है, जो विटामिन बी ट्वेल्व होता है। और ये हमारे डीएनए बनने बनाने में भी हेल्प करता है। जो हमारा डीएनए होता है, जेनेटिक मटेरियल, उसको बनाने में भी ये हेल्प करता है। और हमारे बॉडी जो होता है उसको एनर्जी देता है और जो सेल होता है जो उसको ये ग्रोथ और फंक्शन करने में हेल्प करता है, एनर्जी देता है ये। और साथ ही जो है हमारा ब्रेन जो होता है उसको सही से काम करने में भी ये हेल्प करता है। तो विटामिन बी ट्वेल्व का स्रोत क्या क्या है? तो जो विटामिन बी ट्वेल्व का मेन स्रोत होता है वो मांसाहारी खाना होता है। मांसाहारी खाना जैसे इसकी मीट हो गया, मछली हो गया, अंडा हो गया, या एनिमल जो भी प्रोडक्ट होता है, या दूध या दूध से बने हुए प्रोडक्ट जैसे पनीर, दूध, दही, ये सब जो होता है वो विटामिन बी ट्वेल्व का स्रोत होता है। लेकिन जो शाकाहारी खाना होता है वो बी ट्वेल्व का स्रोत नहीं होता है। शाकाहारी खाने से हमें बी ट्वेल्व नहीं मिलता है। तो जो लोग शाकाहारी लोग होते हैं उसको विटामिन बी ट्वेल्व की कमी ज़्यादा होती है, उनको लोगों में ज़्यादा जो है वो खून की कमी होती है। और विटामिन बी ट्वेल्व कमी के क्या क्या लक्षण है? जैसे विटामिन बी ट्वेल्व यदि कम हो जाए तो उसको हम बोलते हैं कि एनीमिया हो गए, तो, तो वो एनीमिया के लक्षण है। जैसे कि कमजोरी, थकान, आलस, चिड़चिड़ापन, हाथ पाँव में झंझनाहट या हाथ पाँव सुन्न रहना, तो ये सब एनीमिया के लक्षण है। तो ये सब लक्षण हो सकता है। या जैसे कि बार बार मुंह में छाले होना, या कान में सीटी जैसा सुनाई देना, सांस फूलना, तनाव या याददाश्त कमज़ोर होना, जो हमारा जो ब्रेन होता है वो भी कमज़ोर हो जाता है, ब्रेन का फंक्शन भी कमज़ोर हो जाता है बी ट्वेल्व की कमी से। और उसके बाद भूख का कम लगना या त्वचा का रंग जो है पीला पड़ जाना, जिसको हम जॉन्डिस भी बोल सकते हैं, किस तरह से हो जाता है, और कमज़ोर पाचन तंत्र, तो ये सब भी जो है लक्षण है विटामिन बी ट्वेल्व की कमी के। अब विटामिन बी ट्वेल्व टेस्ट क्या होता है? तो ये एक प्रकार का ब्लड टेस्ट होता है जिससे शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की मात्रा जानने के लिए किया जाता है कि हमारे बॉडी में कितना विटामिन बी ट्वेल्व की मात्रा है, कम है या ज़्यादा है, तो उसका पता लगाने के बी ट्वेल्व टेस्ट जो किया जाता है लेबोरेटरी में। तो जो विटामिन बी ट्वेल्व टेस्ट होता है वो कौन कौन सी लक्षणों में क्यों किया जाता है? तो मुख्यतः जो ये टेस्ट होता है एनीमिया का पता लगाने के लिए किया जाता है कि हमारे जो है वो बॉडी में खून की कमी है या नहीं है, या किसी को एनीमिया का लक्षण जैसे मैंने बताया जो लक्षण दिखे तो उसमें वो टेस्ट करा सकता है, तो एनीमिया का लक्षण में कराया जाता है। और जो न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम होते हैं किसी को या ब्रेन की बीमारी होती है उसमें पता लगाने के लिए किया जाता है, क्योंकि ये ब्रेन में भी ये फंक्शन, ब्रेन को भी हेल्प करता है सही से काम करने में भी। तो इस न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम में भी जो है करवा सकते हैं, विटामिन बी ट्वेल्व का टेस्ट करवाया जाता है। किसी को स्ट्रेस, डिप्रेशन या फिर याददाश्त की कमी या जो भी दिक्कत होती है ब्रेन की वो हो तो उसमें भी यह टेस्ट करा सकते हैं। और यदि किसी को यदि किसी व्यक्ति ने सीबीसी टेस्ट कराया, उसके रिपोर्ट में मान लीजिए कि हीमोग्लोबिन या आरबीसी या पीसीबी या जो भी जो है एबनॉर्मल रिपोर्ट मिलता है तो उसमें भी यह टेस्ट जो करा सकते हैं, vitamin b12 test. अब ब्लड सैंपल कब देना चाहिए, तो जी इस टेस्ट के लिए जो होता है ब्लड सैंपल आठ से दस घंटे का खाली पेट सैंपल देना होता है। और इसके लिए और सैंपल लेने के बाद जो है इसको हमेशा जो है एल्युमिनियम फाइल में ट्यूब को लपेटना होता है, नहीं तो सनलाइट के प्रेजेंस में जो है वो रिएक्शन कर सकता है vitamin b12 test की जो कीमत होती है वो आठ सौ से हज़ार रुपये होता है, लैब टू लैब चेंज हो सकता है। और इसका जो नॉर्मल रेंज होता है वो दो सौ से नौ सौ पिकोग्राम प्रति लीटर होता है। और कमी के क्या लक्षण है, यदि दो सौ से कम है तो vitamin b12 deficiency हो सकता है। तो कमी के क्या लक्षण है, जैसे कि या तो आप vitamin b12 की मात्रा कम ले रहे हो खाने में, vitamin b12 वाला चीज़ जैसे मांसाहारी खाना ये सब आप नहीं खा रहे हो तो हो सकता है कि आपको vitamin b12 की कमी हो गई हो। तो एनीमिया या खून की कमी, जैसे कि अगर किसी को ब्लीडिंग लॉस होता है या किसी सर्जरी में या किसी प्रेगनेंसी या डिलीवरी में बेबी बर्थ में, तो उसमें ब्लीडिंग लॉस होता है तो उसकी वजह से भी vitamin b12 की कमी हो जाती है। और जैसे कि आज जैसे किसी को आंतों की सर्जरी हुई हो या फिर उसका जो vitamin b12 हमारे बॉडी में प्रचुर मात्रा में है, लेकिन हमारा जो इंटेस्टाइन है, जो आंत होता है उसको अवशोषित नहीं कर पा रहा है, तो उसकी वजह से भी कमी हो जाती है। और जैसे हमारे इंटेस्टाइन में जो है ये टेप वर्म का इन्फेक्शन होता है, पैरासाइटिक इन्फेक्शन, उसके वजह से जो vitamin b12 की कमी हो जाती है। या बैक्टीरिया का ओवरग्रोथ हो जाए इंटेस्टाइन में तो उसकी वजह से भी हो सकता है। या किसी को आंतों की सर्जरी हुई है जहाँ पर vitamin b12 store होता है, अवशोषित होता है, अगर वो वहाँ की इंटेस्टाइन का वो भाग सर्जरी हुआ जैसे इलम बोलते हैं, तो उसकी वजह से भी कमी हो सकती है। या आवश्यकता से ज़्यादा प्रोटीन हो जाना, तो ये रीज़न हो सकता है। और जो बढ़ने के क्या कारण हो सकता है कि vitamin b12 की मात्रा यदि नॉर्मल से ज़्यादा हो जाए तो इसकी कमी बहुत सारे लीवर लीवर की बीमारी में, जैसे कि सिरोसिस हो गया या हेपेटाइटिस हो गया, या लीवर कैंसर हो गया या कंजेस्टिव हार्ट फेलियर हो गया, क्रोनिक रीनल फेलियर में भी जो है vitamin b12 बढ़ जाता है। एक्यूट या क्रॉनिक ल्यूकेमिया जिसको कैंसर बोलते हैं उसमें भी जो है बढ़ जाता है, जिसमें डब्ल्यू बी सी ज़्यादा हो जाता है। तो पॉलीसाइथीमिया हो गया या स्किन कैंसर कार्सिनोमा हो गया, प्रोटीन की कमी, तो इन सब केसों में vitamin b12 जो है बढ़ जाता है। तो ये था हमारा। तो आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।